नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इक्यानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ का बजट पेश। झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बुधवार को वित्तीय वर्ष 2021-22 का बजट पेश किया। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के दौरान इक्यानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का बजट पेश किया गया। इनमें न सिर्फ युवाओं को रोजगार के लिए लोन में अनुदान की सुविधा दी जाएगी, बल्कि सार्वभौमिक पेंशन योजना के जरिए असहायों व बुजुर्गों को पेंशन को लेकर परेशान नहीं होना पड़ेगा। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने हर वर्ग का ध्यान रखते हुए न सिर्फ झारखंड खुला विश्वविद्यालय खोलेगी, बल्कि असंगठित कर्मकारों को भी योजना से लाभान्वित किया जाएगा। सीएम हेमंत ने बजट को बताया मील का पत्थर। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बजट पर प्रतिक्रिया देते हुए पूर्व की बीजेपी सरकार पर निशाना साधा और इस बजट को मील का पत्थर बताया। उन्होंने कहा कि सरकार लॉन्ग टर्म प्लान के तहत कार्य कर रही है, इसलिए इसका दूरगामी परिणाम दिखेगा। वहीं भाजपा विधायक दल के नेता व पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार को घेरते हुए कहा कि इस सरकार का कोई काम धरातल पर नहीं दिख रहा। इन्होंने आरोप लगाया कि ये सरकार सिर्फ खजाना खाली होने का रोना रोती रही है। हेमंत सरकार के मास्टर स्ट्रोक। झारखंड विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2021-22 का बजट पेश होने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि उनकी सरकार ने दीर्घकालिक सोच के साथ कार्य योजना तैयार की है। बजट पेश होने के बाद मीडिया से मुखातिब मुख्यमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार ने इस बार सिर्फ बजट पेश नहीं किया, बल्कि परिणाम के लिए आउटकम बजट पेश किया है। बता दें, हेमंत सरकार के पांच मास्टर स्ट्रोक इस प्रकार हैं। गुरुजी किचन में भोजन, यूनिवर्सल पेंशन योजना, पेंशन कार्ड मिलेगा, खाली जगहों पर पाँच हजार गृह वाटिका, गो मुक्ति धाम बनेंगे जिससे किसानों को मिलेगा जोड़ा बैल, ट्राइबल और ओपन यूनिवर्सिटी खुलेगा। झारखंड में विधायक ने विधानसभा में मारी सीटी। झारखंड विधानसभा में बुधवार को भाजपा विधायकों के जोरदार हंगामे के बीच वित्तीय वर्ष 2021-22 का बजट पेश किया गया। बता दें, इस दौरान सिंदरी धनबाद के भाजपा विधायक इंद्रजीत महतो ने विधानसभा में सीटी बजाई, जिसके बाद पूरे सदन में बवाल मच गया। बता दें, झारखंड विधानसभा में बजट पेश हो रहा था, ठीक उसी समय भाजपा विधायक के सीटी बजाने से माहौल कुछ देर के लिए गर्म हो गया। सदन में सीटी बजाने पर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो बेहद नाराज हो गए। उन्होंने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए विधायक इंद्रजीत महतो को सदन से बाहर निकालने का आदेश दिया।
चौदह हजार करोड़ सीएम हेमंत के हिस्से में। विभागवार बजट का आकलन करें तो मुख्यमंत्री Hemant Soren के हिस्से में जो विभाग हैं, उनमें समेकित रूप से चौदह हजार एक सौ निन्यानवे करोड़ की राशि दी गई है और यह किसी मंत्री को आवंटित विभागों के हिसाब से सर्वाधिक बजट है। वहीं ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के हिस्से बारह हजार उनहत्तर करोड़ रुपए का बजट आया है और इसके साथ ही वे दूसरे पायदान पर हैं। बता दें, बजट पेश करने वाले रामेश्वर उरांव तीसरे स्थान पर रहे हैं और उनके हिस्से उनसठ सौ छः करोड़ रुपए की राशि है। लातेहार में महिला थाना की मांग को लेकर बीडीओ को मांग पत्र। महिलाओं पर बढ़ते अपराध को लेकर बुधवार को लातेहार के बरवाडीह की महिलाओं ने बीडीओ से मुलाकात की। बता दें, महिलाओं ने बीडीओ को ज्ञापन सौंपते हुए महिला थाना की स्थापना करने और महिला हेल्प डेस्क बनाने की मांग की। साथ ही संयुक्त ग्राम सभा के बैनर तले सामाजिक कार्यकर्ता कन्हैया सिंह और संतोष शेखर की अगुवाई में दर्जनों महिलाओं ने बीडीओ राकेश सहाय को मुख्यमंत्री के नाम से मांग पत्र भी सौंपा। 11 मार्च को मुख्यमंत्री कांटाटोली में करेंगे स्कूल का शिलान्यास। कांटाटोली के इद्रिस कॉलोनी में 11 मार्च को मुख्यमंत्री Hemant Soren एक स्कूल व मदरसे की इमारत का शिलान्यास करेंगे। इस संबंध में झारखंड प्रदेश जमीयतुल कुरैश का एक प्रतिनिधिमंडल जामताड़ा के विधायक व झारखंड राज्य हज कमेटी के चेयरमैन इरफान अंसारी के नेतृत्व में मुख्यमंत्री Hemant Soren से मिला और उन्हें शिलान्यास के मौके पर इद्रिस कॉलोनी आने का न्योता दिया। बता दें, इसे मुख्यमंत्री ने स्वीकार किया है। सीएम का काफिला मामले में पार्षद की गिरफ्तारी पर बोली मेयर, राज्य में आदिवासियों का शोषण हो रहा है। ये सरकार आदिवासी की बात करती है, लेकिन शासन पूरी तरह से आदिवासियों के खिलाफ है। उक्त बातें रांची के मेयर आशा लाकड़ा ने बुधवार को राज्यपाल द्रौपदी से मुलाकात के बाद कही। उन्होंने पार्षद रोशनी खलखो की गिरफ्तारी को लेकर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को ज्ञापन सौंपा। बता दें, मेयर आशा लाकड़ा ने कहा कि सीएम का काफिला रोकने की कोशिश में पार्षद रोशनी खलखो की कोई भूमिका नहीं है। वो सड़क से जा रही थी, रास्ते में हंगामा होते देख लोगों को समझाने के लिए रुक गई। नौकरी रोजगार मुहैया कराने के प्रति सरकार गंभीर। राज्य सरकार युवाओं को रोजगार मुहैया कराने के प्रति गंभीर है और विभिन्न माध्यमों से युवाओं को शिक्षित और प्रशिक्षित कर स्वरोजगार को बढ़ावा देने की योजना बनाई गई है। बता दें, सीधी बहालियाँ तो जारी रहेगी ही, लेकिन युवाओं को वैकल्पिक उपाय भी बताए जाएँगे। बजट के दौरान की गई घोषणा के अनुसार अवर शिक्षा सेवा, प्लस टू शिक्षकों, माध्यमिक और प्रारंभिक शिक्षकों को बहाल करने की तैयारी की जा रही है। इसके अलावा व्यापक पैमाने पर युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए जाएँगे और ऋण एवं अनुदान का प्रावधान सभी विभागों में होगा।
झारखंड में 31 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 22, पूर्वी सिंहभूम 5, बोकारो से एक, रामगढ़ से एक, देवघर से एक, लोहरदगा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार नब्बे है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ तिहत्तर है। भारत में सत्रह हज़ार चार सौ पच्चीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार चार सौ इकहत्तर है, वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ तैंतालीस है। हर पंचायत में छोटे स्तर के स्टेडियम का निर्माण खेल मंत्री। झारखंड सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण, पर्यटन, कला संस्कृति, खेल व युवा मामलों के मंत्री हफीजुल हसन ने कहा कि राज्य में पर्यटन को उद्योग के रूप में विकसित किया जाएगा। धनबाद के मैथन व तोपचांची झील को विकसित किया जाएगा। राज्य सरकार पंचायत स्तर पर छोटे छोटे स्टेडियम का निर्माण करेगी। झारखंड के आवासीय विद्यालयों का सुरक्षा को लेकर होगा सर्वे। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग नई दिल्ली पहली बार सूबे के 11 जिलों में मौजूद आवासीय विद्यालय प्री मैट्रिक छात्रावास का सर्वेक्षण करवाएगा। इसको लेकर आयोग ने झारखंड सरकार के महिला बाल विकास विभाग को पत्र भेजा है। बता दें, यह सर्वेक्षण पूरे मार्च चलेगा। फील्ड टेस्टिंग के रूप में शुरुआत कमड़े स्थित अनुसूचित जनजाति आवासीय विद्यालय से होगी। इसकी जिम्मेवारी बाल विकास संस्था के संजय कुमार मिश्रा को सौंपी गई है। किसानों की कर्ज माफी के साथ गुरुजी किचन से पाँच रुपये में भरपेट भोजन। झारखंड में विपक्ष के जोरदार हंगामे के बीच सरकार ने बुधवार को अपना बजट पेश कर दिया। बता दें, बजट भाषण में रामेश्वर उरांव ने बताया कि ग्रामीण विकास, जल संसाधन, कृषि, पशुपालन और सहकारिता विकास के लिए अठारह हजार छह सौ तिरपन करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। वहीं मनरेगा योजना के तहत अब एक सौ चौरानवे की बजाय दो सौ पचास रुपये मजदूरी मिलेगी। स्वास्थ्य समाज की परिकल्पना को लेकर गुरुजी किचन योजना नाम की एक नई योजना की शुरुआत वर्ष 2021-22 में की जाएगी। हेमंत सरकार का budget lollipop, Babulal Marandi. Hemant Soren सरकार ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए इक्यानवे हज़ार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए का बजट पेश कर दिया है। बता दें, बजट में किसान से लेकर रोजगार और गरीब तक के प्रावधान किए गए हैं। हालाँकि विपक्ष ने इस बजट को नकार दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा कि किसानों का कर्ज माफ नहीं किया गया, सरकार की एक साल में क्या उपलब्धियाँ रही है उस पर कोई बात नहीं हुई। झारखंड अलग होने पर उस समय मात्र तेरह हजार करोड़ रुपए का बजट था, तब पूरे देश में झारखंड की चर्चा होती थी। आज के बजट में कुछ खास बात नजर नहीं आ रही है, ये सिर्फ लॉलीपॉप है। बेहतर पुलिसिंग के लिए चालू होगा 112। झारखंड सरकार के बजट में बेहतर पुलिस व आपदा प्रबंधन से निपटने पर जोर दिया गया है। बजट में गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग को वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए चार सौ छिहत्तर दशमलव आठ जीरो करोड़ रुपए दिए गए हैं। बजट में केंद्रीय सेक्टर की स्कीम के लिए दो सौ सैंतीस करोड़, केंद्र प्रायोजित योजना के लिए ग्यारह करोड़ व राज्य योजना के लिए दो सौ सत्ताईस करोड़ रुपए आवंटित किए जाने का प्रस्ताव है।
राज्य सरकार के बजट में बेहतर विधि व्यवस्था संसाधन के लिए इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम 112 को पूरी तरह चालू कर लिया जाए। गुरुजी किचन योजना की शुरुआत। झारखंड में गुरुजी किचन योजना के नाम से नई योजना शुरू होगी। बता दें, इसमें राज्य में चल रहे दाल भात केंद्रों से अलग गुरुजी किचन की शुरुआत की जाएगी। खाद्य आपूर्ति विभाग ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के बजट में इसका प्रावधान किया है। गुरुजी किचन केंद्र में दाल भात केंद्रों के अलावा अलग अलग व्यंजन, गुणवत्तायुक्त सामग्री और स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। 2024 तक अंठावन दशमलव नौ पाँच लाख घरों तक नल से जल। सरकार ने राज्य के सभी घरों में नल के माध्यम से स्वच्छ जल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है। बता दें, राज्य में वर्ष 2024 तक कुल अंठावन लाख पंचानवे हज़ार आठ सौ तैंतालीस घरों तक नल से जल पहुँचाने का लक्ष्य है। अब तक ग्यारह दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत लक्ष्य की प्राप्ति कर ली गई है। वर्ष 2021-22 में इस कवरेज को बढ़ाकर 30 प्रतिशत करने का लक्ष्य तय किया गया है। काम नहीं करना और न करने देना भाजपा की कार्य संस्कृति, Hemant Soren. बजट पेश होने के बाद सत्ता पक्ष ने इसे दूरगामी परिणाम वाला बजट बताया है, जबकि विपक्ष ने बजट को निराशाजनक करार दिया है। सदन के बाहर मंत्रियों, विधायकों ने बजट पर अपनी प्रतिक्रिया दी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि बजट के परिणाम दूरगामी होंगे। पिछले 20 वर्षों में राज्य में जो भी नीति बनी वह तत्कालिक लाभ को मद्देनजर रखकर बनाई गई। उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि जब वह सत्ता में रहते हैं तो काम नहीं करते और जब विपक्ष में रहते हैं तो दूसरों को काम नहीं करने देते। रांची में दूध से पाउडर बनाने का प्लांट लगेगा। रांची में मिल्क पाउडर प्लांट और मिल्क प्रोडक्ट प्लांट लगेंगे। बता दें, दूध उत्पादकों को राहत देने के लिए ये प्लांट स्थापित किए जा रहे हैं। प्लांट खुलने के बाद दूध की मांग कम होने पर भी इसका उपयोग किया जाएगा और इससे दूध उत्पादकों को लाभ होगा। बता दें, कोरोना संक्रमण फैलने के बाद दूध की मांग कम हो गई थी और डेयरी प्लांट वाले भी किसानों से दूध नहीं ले रहे थे। इस कारण किसानों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा था। किसानों को राहत देने के लिए सरकार ने रांची में मिल्क प्रोडक्ट और मिल्क पाउडर प्लांट लगाने की घोषणा बजट में की है। धन्यवाद।